जय श्री राधे कृष्णा दोस्तों, मेरे channel InfoPlants and Nature में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। Shami plants की वीडियो पर मेरे सब्सक्राइबर पूछ रहे थे कि Shami plants की विंटर केयर के बारे में बताइए। आज हम इसी plants के बारे में बात करते हैं। Shami plants की पहली वीडियो को आप सभी ने बहुत पसंद किया, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। लोग कहते हैं कि यह नकली शमी है, लेकिन हम plants लवर को असली नकली से फर्क नहीं पड़ता। हमारे लिए सभी plants का अपना एक अलग महत्व है। खेजड़ी या वास्तविक शमी का पौधा या वृक्ष राजस्थान के मरुस्थलीय इलाके में पाया जाता है। राजस्थान के लोग खेजड़ी वृक्ष की पूजा करते हैं। इसे राजस्थान का जीवन वृक्ष भी कहा जाता है। वास्तविक शमी में पत्तियों के निचले हिस्से में तने पर अनुपर्ण पाए जाते हैं और इसके फूल भी पूरे पीले रंग के होते हैं। और हमारे यहाँ एमपी में जो नर्सरी में Shami plant मिलता है उसमें दो रंगी गुलाबी और पीले रंग के फूल आते हैं। इसे वीरतरु प्लांट भी कहते हैं। यह पौधा वास्तविक शमी की भांति ही बहुत शुभ और समृद्धि देने वाला, सकारात्मक प्रभाव वाला पौधा है। महादेव और शनि भगवान को भी इसकी पत्तियां चढ़ाई जाती हैं। यह मेडिसिनल प्रॉपर्टी से भरपूर पौधा होता है, तो हमारे लिए तो यही Shami plant है। शमी का पौधा सर्दियों में विशेष देखभाल की मांग करता है ताकि यह स्वस्थ रहे और बढ़ता रहे। सबसे पहले पानी की बात करते हैं तो सर्दियों में पौधों को कम पानी की आवश्यकता होती है। मिट्टी में नमी होना चाहिए, लेकिन बहुत ज़्यादा पानी देने से बचें क्योंकि इससे जड़ों में सड़न पैदा हो सकती है। शमी का पौधा धूप पसंद करता है। सर्दियों में इसे फुल सनलाइट में रख देना चाहिए। Shami plant की छटाई या प्रूनिंग की बात करें तो सर्दियों में Shami plant की मरी हुई या सूखी टहनियों को काटकर हटा देना चाहिए, जिससे पौधे की ऊर्जा बचती है और पौधा नई-नई वृद्धि के लिए तैयार रहता है। खाद की बात करें तो इसे जैविक खाद दे सकते हैं। Shami plant के गमले की मिट्टी को विंटर के पहले गुड़ाई करके कोई भी घर से बनी हुई नाइट्रोजन युक्त खाद जैसे सूखी चाय की पत्ती को गमले की मिट्टी में डाल देना चाहिए और पौधे को फुल सनलाइट में रख देना चाहिए। इससे आपका पौधा हरा रहेगा और इसकी पत्तियां ठंड के कारण सूखेंगी नहीं। सर्दियों में इस पौधे को ज़्यादा खाद देने से बचना चाहिए। बहुत ठंड में गमले की मिट्टी को सूखी पत्तियों से या छोटे-छोटे पत्थरों से ढक देना चाहिए ताकि ज़्यादा जड़ें गर्म रहें और ठंड से प्रभावित ना हों। तो आप भी अपने Shami plant के पौधे की देखभाल सर्दियों में इस तरह से करें, आपका पौधा भी स्वस्थ और हरा भरा रहेगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को शेयर करें और बेल आइकन दबाएं। वीडियो पूरा देखने के।